हाई हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप दोस्तों यहां पर इस वीडियो के अंदर हम लेकर आ चुके हैं को और अमेजिंग प्रोड़क्स दोस्तों वैसे थम्नेल और टाइटल से आपको पता लगी गया लगी गया होगा कि कम आज किसी स्कॉन बॉक्स से रिव्यू करने वा तो ज्यादा तरह अंबॉक्सर जो होते हैं चीजों को फैक फैक के जो है अन्बॉक्स करते हैं बट्ट मेरा जो है यहां पर थोड़ा सा सिस्टम जो है अलगी है एसको ऐसे नहीं सुखी दोस्तों ऐसे निकालना था ओके ऐसे क्रेस है वाओ ओमयू गाड़ अशिक अंदर जो एजाद ही पैंसील है दोस्तों हमारे भारत के भाविश्य जो है हमेरे बच्चे इस से जहें लिखेंगे और मज़े करेंगे चलीये निए देखते तो बच्च हर एक पैंसिल पैकेट्स के अंदर इस तरीके के प्लास्टिक के डबे भाधे मिल जाए तो क्या कहन है तो आि आए लिए बारे बारे करके देखते हैं तो डॉम्स ने जो है उसकी सभी पैंसिल जो है उसका पैकेजिंग एक नए सिरे नेकने तीके से जो है निकाला है बीस पैंसिल का पैक जायतर दस पैंसिल का पैक आता है तो इन लोगों ने क्या करा है बीस पैंसिल का पैक कर दिया है और सभी की कीमत जो है यहां पर जो है इन काफी इंट्रस्टिंग बात है और सभी के अंदर पहले की जैसे शार्पनर नहीं आता है ज्यादर केस में यह वाला इरेजर जो है पाँच रुपे वाला इरेजर है और यह जो है डॉम्स की सबसे पावरफुल सक्सेस्फुल पैंसिल रही है दोस्तों तो यहां पर आपको इ 20 पैंसिल का 120 रुपे तो यह मतलब में दोने यह आप सकतर रुपे वाले थे तक हिया है क्या फ gullas कि ऐअट रूपे का 60 रूपे हो गयए यहाप देख सकते हैं ऑस एक चीज हो गई यहाँ अ पे उसके बाल डॉक है यह इसमें इरेजर टीप है तो इसके साथ कोई इरेजर के शार्पनर फ्री में नहीं आता है अभी काफी टाइम से इसका जो सतर रुपे वाला जो पैक आता है वो थोड़ा सा शॉर्टेज में चल रहा था बट इन लोगों ने इस तरीके के लाटिक कांटेनर वाले जो है नि अगीन यहान तो यह फिंग सतर रुपे का पैसिल हो गया ने साठ का यह ने साठ का ही है तो यह हिजू है सेंब इस प्राइस रेंज में है इसके इन दूनों और यह कितने क्या थे मुझे अभी पता नहीं अलग से शायद यह भी जो है सतर रुपे का ही पैंसिल है दोस्तों और यहां पर देख सकते हैं इस तरीके का इरेजर है इसके साथ तो दोस्तों यह आपको लोकल मार्केट में मिल जाएगा ऑनलाइन भी मिल जाएगा तो इसकी जो है बेस्ट बाय लिंक पर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा तो इसको आप चाहे तो बच्चों को रिटन गिफ्ट देने के लिए भी जो अभी करीच सकते हैं अभी नवरातरी वगएर आ रही है तो यह भी साथ हुपे वाला पैंसिल यह भी काफी पॉपिलर और सक्स करने वाले हैं कि stationery products के अंदर काफी packaging material यूज होता है तो stationery है फिर दवाईया है और भी काफी चीजों में इस तरीके के लगलग लग तक के प्लास्टिक के डब्बे आते हैं या तो क्या बोलते है कि cardboard के डब्बे आते हैं तो उनसे जो हैं DIY खिलोने कैसे बना सकते हैं उसक को भी आप जरू से चेक आउट करेंगा उसकी लिंक जो है आपको description में मिलना शुरू हो जाएगा तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही enjoy your life have a nice day कर झाएगा छिर्चा कि